दोस्तों, दुनिया में समय समय पर ऐसी महान आत्माओं का जन्म हुआ जिनका जीवन एक प्रकास पुंज था और ऐसे ही एक महान कड़ में होगी थे स्वामी विवेका नंद जी जिनोंने हमें बताया कि अगर हम केवल और केवल अपने लक्ष पर ध्यान दे तो हम कुछ भी आसिल कर सकते हैं तो आईए इस बात को हम स्वामी जी के जीवन में गटित एक कहानी से समझने का प्रयास करते हैं एक बार स्वामी जी अपने अस्रम में एक छोटे पालतू कुट्टे के साथ टाल रहे थे तबी अचानक एक युवक उनके अस्रम में आया और उनके पैरों में जुग गया और कहने लगा स्वामी जी मैं अपने जिंदगी से बड़ा पड़ेसान हूँ मैं प्रती दिन पुरुसार्थ करता हूँ लेकिन आज तक मैं सफलता प्राप्त नहीं कर पाया पता नहीं इस स्वरण मेरे भागे में क्या लिखा है जो इतना पढ़ा लिखा होने के बावजूद भी मैं नाकाम्याब हूँ युवक की पड़ेसानी को विवेका नंद जी तुरंद समझ गए उने युवक से कहा भाई थोड़ा मेरे इस कुट्य को कहीं दूर तक सैर करा दो उसके बाद मैं तुमारे प्रस्णों का उस्तर दोंगा उनकी इस बात पर युवक को थोड़ा अजीव लगा लेकिन दोवाड़ा उसने कोई प्रस्ण नहीं किया और कुट्य को दोड़ाते हुए आगे निकल पड़ा बहुत देर तक कुट्य को सैर कराने के प्रस्ण जब युवक आस्रम में पहुँचा तो उन्होंने देखा कि युवक के चेरे पर अभी भी तेज है लेकिन वा छोटा कुट्य ठकान से जोड़ जोड़ से हाफ रहा था इस पर स्वामी जी ने पूछा क्यों भाई मेरा कुट्य इतना कैसे ठक गया तुम तो बड़े सांत दिखने हो क्या तुमें ठकावट नहीं हुई युवक बोला स्वामी जी मैं तो दीरे दीरे आराम से चल रहा था लेकिन यही बड़ा असांत था रास्ते में मिलने वाले सारे जानवडों के आगे पीछे दौर रहा था इसलिए एक जैसी दूरी तैक करने के बावजूद भी यह इतना ठक गया तब विबेकान अंद जी ने का भाई तुमारे प्रस्णों का उत्तर भी तो यही है तुमारा लक्ष तुमारे अगल बगल है वो तुमसे कहीं दूर थोड़ी है परन्तो तुम अपने लक्ष का पीछा करना छोड़ अन्य लोगों के आगे पीछे दौरते रहते हो और इस तरह तुम जिस चीज को पाना चाते हो उससे दूर चले जाते हो जीवक उत्तर से संदुष्ट हो गया और अपनी गलती को सुधारने में लग गया दोस्तो क्या आपको नहीं लगता आज हम भी इस कहानी के कुट्टे के समान दूसरों को फॉलो करने में लगे हुए हैं आपका मित्र फैसन डिजाइनर है तो आप भी वही बनना चाते हैं भले ही उसमें आपकी कोई रुची हो या नहीं इसलिए दोस्तो दूसरों को फॉलो ना करें अपना लक्ष खुद बनाए और उसके पीछे पूरे लगन से लग जाए